हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं wandavision के एपिसोड 5 की हिडन डिटेल्स और ईस्टर एग्स के बारे में। लगभग 16-17 डिटेल हैं और मुझे जो पता चली है मैंने इनको बहुत ही डिटेल में जज किया है और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ लोगों ने मेरे से पहले बता दिया हो, because मैं एक्सप्लेनेशन की वीडियो और साथ साथ डिटेल्स की वीडियो अलग अलग बनाता हूँ, तो मैनेज कर लेना। सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब कर लेना। And let's begin the video. Episode की शुरुआत में हम देख सकते हैं वांडा और vision का घर, और घर के पीछे आप देखेंगे बैकग्राउंड में तो कुछ चेयर्स रखी हुई हैं। इन चेयर को अगर आप गौर से देखेंगे जूम करके तो यहाँ पे हमें दो इनिशियल दिखाई देते हैं जो कि है डब्ल्यू और एम, यानी wanda maximoff. तो यह है हमारी फर्स्ट डिटेल। सेकंड डिटेल के बारे में बात करूँ तो ये है कि वांडा का जो मैजिक है उसके बच्चों पे काम नहीं करता। अब ऑब्वियसली अब आप ये बात जानते हैं कि जो दो बेबी हैं उसके, एक का नाम है टॉमी, एक का नाम है बिली। तो बिली जो है वो अपनी माँ की पावर से लेके पैदा हुआ है, तो हो सकता है उसकी जो पावर्स हैं वो बिली से थोड़ा सा कम हो और बिली उनको रिवर्स कर देता है और इसलिए ही वो जो पावर्स है वो दोनों के ऊपर काम नहीं करती। ये मैंने नोटिस किया है। तीसरी चीज जो मैंने नोटिस की है गाइस वो ये है कि when ever Wanda needs anything, जब भी वांडा को जरूरत पड़ती है तो एग्नेस वहां पे प्रेजेंट हो जाती है, पता नहीं कहां से। एपिसोड 1 में जब mister and Mrs Hart Wanda के घर पर डिनर पे आते हैं और वांडा के पास खाने के लिए कुछ बनाने के लिए कुछ भी नहीं होता, उसी वक्त एग्नेस जो है वो कहीं से पूरा का पूरा डिनर का सामान लेकर आ जाती है। ऐसा कैसे हो सकता है? सेकंड एपिसोड में जब वांडा को टाउन के लोगों से मिलना होता है तो एग्नेस तैयार रहती है उसको मिलाने के लिए। और हमारे फिफ्थ एपिसोड में भी हम देख सकते हैं कि जब जो वांडा के है और जो उनके बच्चे के बीच में प्रॉब्लम हो रही होती है, यानी वांडा बच्चे को सुला नहीं पा रही होती है, उसी वक्त एग्नेस आ जाती है। दूसरे सीन में हम देखें जब उनको डॉग हाउस चाहिए होता है तब वो डॉग हाउस लेके आ जाती है। ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं एग्नेस को पता है कि वांडा के घर में क्या चल रहा है, और ऐसा भी हो सकता है कि वांडा जो है वो ये बात नहीं जानती हो कि एग्नेस को दूर से देख रही है, या फिर कोई उसको एग्नेस को बोलता होगा कि चलो चलो तुम्हारी जरूरत आ गई। तो पूरा का पूरा ये जो शेड्यूल हमारे सामने आया गया है एग्नेस का, ये मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। और ऐसा पता नहीं मुझे क्यों फील हो रहा है कि कोई ना कोई बार बार एग्नेस को भेजता है कि जाओ जाओ वांडा को परेशानी नहीं होनी चाहिए और तुम जाके इस चीज़ को फुलफिल कर दो। क्योंकि आप नोटिस करना जब भी वांडा को कोई प्रॉब्लम होती है तो एग्नेस वहीं पहुंच जाती है, पता नहीं कैसे, जिसको vision भी नोटिस करता है कि जब भी कोई बात होती है जैसे हम सोचते हैं तो वापस वही चीज़ हो जाती है। ऐसा कैसे हो सकता है? चौथी चीज गाइस जो मैंने नोटिस की है वो ये है कि जब भी एग्नेस वहां पे प्रेजेंट होती है और साथ साथ बच्चों की बात करें तो बच्चे जब भी एज अप करते हैं उस वक्त एग्नेस वहां पे प्रेजेंट होती है। हम देख सकते हैं जब बेबीज होते हैं वो छोटे छोटे और जैसे ही वो 5 साल के होते हैं तो एग्नेस वहां पे बैठी हुई होती है। फिर वो 5 साल से 10 साल के होते हैं तब भी एग्नेस वहां पे होती है। तो ऐसा भी हो सकता है कि एग्नेस ये कुछ कर रही हो और वो देखना चाहती हो कि बेबीज अगर बड़े हो जाएंगे तो उनकी पावर्स कितनी ज़्यादा अच्छे से काम कर सकती हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि उसके पीछे कोई और हो और एग्नेस को वो बोल रहा हो कि आपको बच्चों को एज करवाना है, तभी शायद उसने रैबिट प्रेजेंट किया ताकि बच्चे सैड फील करें और अपनी एज दोबारा से बढ़ा ले, लेकिन वांडा उनको रोक देती है। यानी जब भी बच्चों की जो एज बढ़ रही है उसके पीछे शायद एग्नेस का हाथ हो सकता है, और एटलीस्ट जब जब उनकी एज बढ़ती है तो एग्नेस उस वक्त प्रेजेंट तो होती ही है।
वांडा के किचन के अंदर अगर आप वॉलपेपर गौर से देखेंगे और जो डेकोरेशंस को आप गौर से देखेंगे तो ये डेकोरेशन एग्जैक्टली वही डेकोरेशन है जो कि हमने एपिसोड वन के अंदर देखी थी। एपिसोड वन में जो कमर्शियल आता है जिसमें टोस्ट मेट का कमर्शियल होता है जो कि स्टार इंडस्ट्री ने बनाया होता है, उसके अंदर आप देखेंगे तो वॉलपेपर पर यही लॉबस्टर का डेकोरेशन लगा हुआ होता है और वांडा के किचन के अंदर भी सेम डेकोरेशन लगा हुआ है। तो ऐसा तो नहीं है कि सेम किचन के अंदर ही जो हमारा सारा की सारी चीज़ें वो शूट हो रही हो और वांडा के सबकॉन्शियस माइंड में उसका जो हाउस का प्रोजेक्शन है वही आ रहा हो। ये मैंने नोटिस किया छोटा डिटेल तो मैंने आपको बता दिया। सिक्स चीज जो मैंने नोटिस की वो ये है कि वांडा जो है जब ओपनिंग क्रेडिट्स हमारे देखने को मिलते हैं तो बिली एंड टॉमी का डायरेक्ट फिफ्थ बर्थडे मना देती है, मतलब एक दो तीन चार पाँच। अब ऑब्वियसली बच्चे जो हैं वो एकदम से पाँच साल के हो गए हैं तो उसने सीधा पांचों बर्थडे एक साथ मना दिया। सो ये मुझे बहुत फनी लगा। अगली सेवन डिटेल जो कि बहुत ही अमेजिंग है वो ये है कि जब स्वॉर्ड की ब्रीफिंग हो रही होती है, यानी जब टाइलर हेवर्ड और सारे के सारे एजेंट बैठ के बात कर रहे होते हैं कि अब हमारा नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, तो हम देख सकते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन निकालते हैं अपने बोर्ड पर वो बहुत ज़्यादा यूजफुल है। कुछ चीज़ें इसके अंदर हमें दिखाई देती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें डब्ल्यू एच I H देखने को मिलता है जो कि ऑफिशियल न्यूज़ चैनल है एम सी यू का। जब भी एम सी यू में कोई न्यूज़ दिखानी होती है तो डब्ल्यू एच I H के द्वारा दिखाई जाती है। सेकेंड ये आप देख सकते हैं कि हमें इसके अंदर एक चीज़ दिखाई जाती है जो कि बहुत ही अमेजिंग है, काफ़ी लोगों ने मिस कर दी, वो ये है कि इस इन्फॉर्मेशन बोर्ड पे हमें एक नंबर दिखाया जाता है A one one three. A one one three एक बहुत ही बड़ा ईस्टर एग है जो कि डिज्नी की मूवी में और पिक्सार की मूवी के अंदर दिखाया जाता है और अब हमें Wandavision के अंदर भी ये नंबर देखने को मिला है। सो ए वन वन थ्री यहाँ पे भी प्रेजेंट है। और इसी सीन में अगर आप गौर से देखेंगे तो टाइलर हेवर्ड के जस्ट पीछे एक गाय खड़ा है, वो डायरेक्टली कैमरे में देख रहा है। अबे भाई तू क्या देख रहा है, मेरे को देख के डर लग रहा था ये बंदा डायरेक्टली कैमरे में क्यों लुक कर रहा है भाई, ऐसा क्या देख लिया तूने। एथ डिटेल जो कि स्वॉर्ड के पर्सपेक्टिव से दूसरी है और वांडा के पर्सपेक्टिव से दूसरी है वो ये है कि जब स्वॉर्ड के हेडक्वार्टर में vision का बॉडी रखा होता है तो वांडा उसको लेने आती है। अब यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, पहला स्वॉर्ड के पास जो हमारी vision है उसकी बॉडी आई कहाँ से और उसके ऊपर एक्चुअली वो कर क्या रहे थे। दूसरा ऐसा भी तो हो सकता है कि स्वॉर्ड से वांडा जो है अपने vision को बचा रही हो। अब जो टाइलर हेवर्ड उसने तो ये बोल दिया कि वो हमारे यहाँ से बॉडी को ले गई, लेकिन आपके पास बॉडी आई ही क्यों? शायद हो सकता है ऐसा कि स्वॉर्ड जो है वो vision की बॉडी का इस्तेमाल करके एक वेपन बना रही हो और वांडा सिर्फ और सिर्फ अपने प्यार को बचा रही हो ताकि उसका वेपन ना बन जाए, तो ऐसा ज़रूर हो सकता है। नाइन्थ डिटेल जो मैंने नोटिस किया वो ये है कि जब मोनिका रैम्बो, जिमी वू और डार्सी लुइस बात कर रहे होते हैं वांडा की रियलिटी में अंदर घुसने की, तो यहाँ पे जो है मोनिका रैम्बो बोलते हैं कि मैं एक एरोस्पेस इंजीनियर को जानती हूँ, मेरे हिसाब से वो बात करने वाली है यहाँ पे रीड रिचर्ड्स की। और उसके तुरंत बाद हम देख सकते हैं वो किसी को मैसेज या फिर फोन भी कर रही है। तो मेरे हिसाब से ये जो बंदा है एरोस्पेस इंजीनियर, ये मेरे ख्याल से हमारा रीड रिचर्ड्स है जो कि फंटास्टिक फोर का मेन पार्ट है, मिस्टर फंटास्टिक। और ऑब्वियसली Wandavision के अंदर हमने बहुत सारे फंटास्टिक फोर के ईस्टर एग देख लिए हैं, तो ये भी उनमें से एक है मेरे हिसाब से। इसी सीन के अंदर टेंथ डिटेल जो मैंने नोटिस की वो ये है कि फाइनली डार्सी को कॉफी मिल गई यार। Coffee you know it's very important, I also love coffee. तो डार्सी को फाइनली कॉफी मिल चुकी है जो कि वो लगभग फोर्थ एपिसोड से मांग रही है।
उसके बाद अगली डिटेल की अगर बात करें तो मोनिका रैम्बो जिमी वू की गन का इस्तेमाल करके अपने कपड़ों पर शूट करती है। यहाँ से ये चीज़ साबित हो जाती है कि मोनिका रैम्बो ने जब वो बाहर थी, यानी बबल के जब वो बाहर थी, तब उसने बुलेट प्रूफ कपड़े पहन रखे थे और जब वो वांडा की रियलिटी के अंदर गई तो वो जो कपड़े हैं वो बुलेट प्रूफ कपड़ों में चेंज हो गए। तो ऑब्वियसली यहाँ पर हम ये समझ सकते हैं कि वो जो कपड़े हैं वो बुलेट प्रूफ बन चुके हैं। इसका मतलब है कि उनको पता है कि बाहर से अगर कोई चीज़ अंदर भेजते हैं तो बेसिकली उसका सिर्फ अपीयरेंस ही चेंज होता है, लेकिन उसकी जो फंक्शनैलिटी है वो खत्म नहीं होती। यानी कपड़े जो है वो सिर्फ चेंज हो गए, लेकिन उनकी जो फंक्शनैलिटी, बुलेट प्रूफ करने का जो तरीका था वो अभी भी वैसा ही है। ये बाद में भी काम आएगी डिटेल, तो आप याद रखना ये चीज़। अब अगली डिटेल शायद मुझे ही दिख रही है, आपको दिख रही हो तो आप मुझे बताना, वो ये है कि जब भी हम नॉर्म को देखते हैं या फिर बाकी के टाउन के पीपल को देखते हैं तो वहाँ पे हमें एक रेड कलर का ह्यू देखने को मिलता है। मोस्टली सीन्स के अंदर ये ह्यू जो है वो लोगों के ऊपर है, सराउंडिंग्स के ऊपर है, लेकिन वांडा और vision उनके बच्चों के ऊपर ये रेड कलर का जो ह्यू है ये बिल्कुल भी नहीं है। हम ऑफिस के अंदर भी देख सकते हैं, ऑफिस वाले सीन में जब vision जो है नॉर्म से बात कर रहा होता है तो नॉर्म के ऊपर वो रेड कलर का छोटा सा ग्लो भी होता है, लेकिन जैसे ही vision जो है नॉर्म को टच करता है ये जो रेड कलर का ग्लो है वो गायब हो जाता है, लेकिन पूरे पूरे ऑफिस में वो जो ग्लो है वो कंफर्म रहता ही रहता है। इससे ऐसा हो सकता है कि वांडा जो है वो कंट्रोल कर रही है और इसलिए जो है रेड कलर का ग्लो है हमें पूरे ऑफिस में देखने को मिलता है। बाद के सीन्स में भी आप नोटिस करना कि पूरे टाउन में रेड कलर का ग्लो है, साथ साथ एग्नस के आसपास भी रेड कलर का ग्लो है, लेकिन उसी सीन के अंदर वांडा और vision के ऊपर ये रेड कलर का ग्लो नहीं है। अब ऐसा हो सकता है कि उस टाइम के हिसाब से ये थोड़ा रेड कलर डाला गया हो, बट मुझे लगा कि ऐसा हो सकता है इसलिए मैंने आपको बता दिया। अब आपको दिखे तो आप भी मुझे बताना, शायद मैं गलत हूँ इस पॉइंट के अंदर, बट मुझे जो दिखा मैंने आपको बता दिया। उसके बाद हम देख सकते हैं कि जब जो हमारा ड्रोन होता है जब वांडा की रियलिटी में एंट्री करता है तो फर्स्ट ऑफ ऑल वांडा उसको देख रही होती है, लेकिन जैसे उसको उससे खतरा महसूस होता है तो अपना हेड टिल्ट करती है। अब आपको पता है कि वांडा अगर अपना हेड टिल्ट करती है इसका मतलब है कि सामने वाले की बैंड बजने वाली है, और यही होता है ड्रोन के साथ में, वो बाहर आके उसको फेंक देती है। तो ये जो हेड टिल्ट करने का उसका ट्रोप है, कैरेक्टर ट्रोप है, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब भी वांडा गुस्सा आता है उसकी गर्दन हल्की सी टेढ़ी हो जाती है और वो सब कुछ तबाही मचाने की ओर चल देती है। अगली डिटेल जो मैंने देखी है गौर से वो ये है कि जब वो वांडा जो है अपने बबल रियलिटी से बाहर आती है तो हम देख सकते हैं कि उसने वही कपड़े पहन रखे हैं जो कि उसने एवेंजर एंड गेम के अंदर पहन रखे थे। इसका मतलब यह है कि एवेंजर एंड गेम के तुरंत बाद ही वो आई, vision की बॉडी को ले गई, अपना टाउन बना दिया, उसने बीच में कोई ब्रेक भी नहीं लिया, और इसका मतलब यह है कि वो नहाई भी नहीं है। इसी सीन के अंदर एक और डिटेल मुझे देखने को मिली, वो ये है कि जब वांडा अपने बैरियर के अंदर एंट्री करती है तो एंट्री के अंदर वो पूरे पूरे बैरियर को सुपरचार्ज कर देती है, यानी अब कोई भी चीज़ अंदर नहीं आ सकती। वो भी ये बोलते स्वॉर्ड वाले से कि अंदर घुसने की कोशिश मत करो, मैं खुश हूँ, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। और जब स्वॉर्ड वाले मान ही नहीं रहे तो वो क्या कर रही है, वो बैरियर को और ज़्यादा पावरफुल बना रही है ताकि इसके अंदर अब कोई भी ना घुस सके। तो अब स्वॉर्ड का या फिर किसी बंदे का अंदर घुसना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अब एंड में जो चीज़ होने वाली है उसके खिलाफ ये पूरा पूरा पॉइंट जाता है। आप गौर सुनते रहना। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो बैरियर है वो सुपर चार्ज हो चुका है, अब इसके अंदर कोई भी नहीं जा सकता। लेकिन हम देख सकते हैं कि सीरीज के एंड में हमें wandavision के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा इवन पीटर्स का क्विक सिल्वर देखने को मिलता है, और वो इस तरह से बिहेव करता है जैसे वो वांडा को बहुत समय से ही जानता है, लेकिन वांडा उसको नहीं जानती, यहाँ तक कि vision भी उसको नहीं जानता। अब ऑब्वियसली वांडा को पता होना चाहिए ये कौन है, क्योंकि वो भी ये सोच रही है क्या ये पिएट्रो है, और वो ऐसे बिहेव कर रहा है जैसे वो उसका भाई ही है। मतलब ये कैसे हो सकता है? पहली बात तो जो वांडा का बैरियर था वो सुपर चार्ज हो चुका था, उसके अंदर कोई घुस भी नहीं सकता था, तो पिएट्रो अंदर कैसे घुस गया?
दूसरी बात यह है कि वो ऐसे बिहेव क्यों कर रहा है कि जैसे वो वांडा को आराम से जानता है, क्योंकि वांडा तो उसको नहीं जानती। तीसरी बात यह है कि उसको भेजा किसने, हो सकता है उसको मैग्नेटो ने भेजा हो, हो सकता है उसको प्रोफेसर एक्स ने भेजा हो, या फिर मुझे ऐसा लग रहा है कि उसको भेजा हो सकता है डॉक्टर स्ट्रेंज ने, या फिर कुछ थ्योरी तो ये भी कह रही है कि ये मफिस्टो है, उसको बैरियर से कोई फर्क नहीं पड़ता। और आप नोटिस करना कि जैसे ही बैरियर के अंदर घुसने की कोशिश होती है, मतलब एंड का सीन आने वाला होता है, तभी डार्सी लुइस भागती भागती अपने टीवी की तरफ पहुंचती है और वही सायरन बज रहा होता है जब बैरियर में कोई घुस रहा होता है, यानी बैरियर में कोई ना कोई तो घुसा है। ये घुसा है हमारा मफिस्टो मेरे हिसाब से। अब काफी लोग कह रहे हैं कि जो एवन पीटर्स का रोल है वो सिर्फ और सिर्फ हमारा क्विक सिल्वर का है, बट मैं पता नहीं क्यों एग्री नहीं कर पा रहा हूँ इस बात से। मुझे अभी भी ऐसा लगता है कि एवन पीटर्स एक्चुअली में रोल कर रहे हैं मफिस्टो का। अब जैसे जैसे सीरीज आगे बढ़ती जाएगी तो मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चलती जाएंगी, आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलती जाएंगी और हमें काफ़ी चीज़ों के आंसर मिल जाएंगे। पता है मैं पहली बार ऐसा कोई एमसीयू का शो या फिर टीवी सीरीज देख रहा हूँ जिसके अंदर अभी तक सस्पेंस जो है पूरा बना के रखा हुआ है। मतलब मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था marvel वालों से कि पांच छह एपिसोड दिखाने के बाद भी वो इतनी सारी चीज़ें हमसे छुपा लेंगे, लेकिन अभी तक हमें ये तक नहीं पता है कि वांडा को कंट्रोल कौन कर रहा है, विलन कौन है और एक्चुअली में चल क्या रहा है। गुड जॉब marvel, मैं बहुत हैप्पी हूँ तुम लोगों से। Thank you so much for watching this video guys. हो सकता है मेरे से कुछ और डिटेल मिस हो गई है तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और ये एपिसोड आपको कैसा लगा, इसका ब्रेकडाउन अगर एक्सप्लेनेशन आप देखना चाहते हो तो मैंने आई बटन पे वीडियो बना के ऑलरेडी रख रखी है, वो भी जाके देख सकते हैं। Thank you so much again for watching this video guys. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.